जय माता दी मित्रों, कैसे हैं आप सभी? आशा करता हूं मित्रों आप सभी अच्छे होंगे, स्वस्थ होंगे। मित्रों, कुछ लक्षण मैं आज आपको बताऊंगा जिससे आपको ये पता चल जाएगा कि mata kali की शक्ति आपके साथ में है, mata kali की कृपा आपके ऊपर है, mata kali की शक्ति आपको आपको प्राप्त होने वाली है, उनकी शक्ति आपको सिद्ध होने वाली है। ये लक्षण सिद्धि के बाद भी दिखाई देते हैं और सिद्धि से पहले भी दिखाई देते हैं, यानी कि सिद्धि के जो व्यक्ति निकट होते हैं उनको ये लक्षण दिखाई देने शुरू हो जाते हैं। तो सबसे पहली चीज़ तो ये है कि अगर आप mata kali की सेवा कर रहे हैं, mata kali के मंत्र का जप कर रहे हैं, उनकी साधना करते हैं, उनकी आरती करते हैं या जिस भी प्रकार से आप उनकी पूजा पाठ कर रहे हैं और आपको सपने में आपको सपने में mata kali के दर्शन हो रहे हैं, तो ये बहुत ही अच्छा लक्षण है और बहुत ही शुभ लक्षण है। अगर सपने में आपको mata kali दर्शन दे रही हैं साक्षात रूप से, तो इससे बड़ा लक्षण और इससे बड़ा संकेत कोई और हो ही नहीं सकता। ठीक है, सपने में देवी के दर्शन होना बहुत बड़ी बात है मित्रों। इसका साफ-साफ मतलब ये होता है कि mata kali आपसे अति प्रसन्न है और वो आपके साथ में है, इसलिए सपने में वो आपको दर्शन दे रही हैं। दूसरी चीज़, अगर mata kali के दर्शन आपको सपने में नहीं भी हो रहे, लेकिन अगर आपको कोई काले रंग की महिला आपको सपने में दिखाई दे रही है, यानी कि जिसका काले रंग का स्वरूप है, काले रंग का वर्ण है, जिसका श्याम वर्ण है, और वो आपको थोड़ा सा उग्र स्वरूप में दिखाई दे रही हैं सपने में, जैसे कि उन्होंने अपने पूरे बाल बिखेर रखे हैं और उनकी उनकी भुजाएं काली हैं, उनका पूरा मुंह काला है और उन्होंने लाल रंग की साड़ी पहन रखी है या काले रंग के वस्त्र धारण कर रखे हैं, तो अगर इस प्रकार की महिला भी आपको सपने में दिखाई देती तो इसका मतलब यह कि वो भी mata kali का ही स्वरूप है। ठीक है, होता क्या है कि mata kali mata kali के अनंत रूप हैं और जिस भाव से हम उनकी साधना पूजा आराधना करते हैं तो उसी भाव से वो हमको दर्शन देने के लिए आती है। तो हो सकता है आपके मन में mata kali का कोई और भाव चल रहा हो, कोई और स्वरूप आपने अपने मन में धारण कर रखा है, तो उसी स्वरूप में माता रानी आपको दर्शन देने के लिए आती है। तो अगर कोई महिला दिखाई दे रही है आपको सपने में काले रंग की, तो वो भी निश्चित ही mata kali का ही स्वरूप है। उससे भी आपको पता चल जाएगा कि mata kali की ही शक्ति हमारे साथ में है या बहुत ही निकट भविष्य में उनकी सिद्धि आपको प्राप्त होने वाली है। <clears throat> ठीक है, अब इसके अलावा अगर आप mata kali की पूजा जप कर रहे हैं, mata kali की साधना कर रहे हैं, जप कर रहे हैं, मंत्र का जप कर रहे हैं, तो आपको अपने शरीर में कंपन महसूस होने लगे, वाइब्रेशन महसूस होने लगे, ठीक है, आपको ऐसा प्रतीत होने लगे कि जैसे कि कोई शक्ति आपके शरीर में प्रवेश कर रही है या प्रवेश कर चुकी है, आपका खेलने का मन करने लगे और आपको सवारी आ जाए, आपके रोम रोम एकदम खिल उठे, ठीक है, अगर इस तरह से भी आपको हो रहा है पूजा करते वक्त, साधना करते वक्त, तो ये भी बहुत बड़ा लक्षण है कि माता काली की शक्ति आपके साथ में है। इसके अलावा जप करते वक्त, साधना करते वक्त, पूजा करते वक्त आपको बहुत ही ज़ोर से खुशबू आए, किसकी? केवड़े की खुशबू आए आपको, गुलाब की खुशबू आए और चमेली की खुशबू बहुत ज़्यादा आए, गुड़हल के फूल की खुशबू अगर आपको आती है, क्योंकि गुड़हल का फूल देवी को बहुत ही ज़्यादा पसंद है और गुड़हल के फूल की आपको खुशबू आ रही है, मोगरे की आ रही है, गूगल की आ रही है, तो भी आपको समझ जाना चाहिए कि माता काली की शक्ति आपके साथ में है। उनके, उनकी योगिनियाँ भी हो सकती हैं, उनकी यक्षिणियाँ भी हो सकती हैं, उनके दूत भी हो सकते हैं और वो स्वयं भी हो सकती है। तो उनकी लीला कौन जान सकता है, वो जैसे जिस पे कृपा कर दें, कोई नहीं बता सकता कि माता काली, माँ दुर्गा, माँ भगवती, माँ आदि शक्ति किसके ऊपर कब कहाँ कैसे कृपा कर दें। इंसान की समझ से बाहर है ये चीज़ें, ठीक है। <clears throat> इसके अलावा अगर आप रात्रि काल में सो रहे हो, ठीक है, आपको अपने घर में कोई साया घूमता हुआ नज़र आए, काले रंग की कोई परछाई आपको दिखाई दे, तो वो भी माता काली ही होती हैं जो आपको परछाई के रूप में दर्शन देती हैं, ठीक है। सोते वक्त आपको ऐसा महसूस हो कि जैसे कि आ, कोई दैवीय शक्ति आपके आसपास मौजूद है, आपके घर में घर में कोई शक्ति घूम रही है, कोई पॉजिटिव एनर्जी घूम रही है, खुशबू आपको आ रही है अपने घर में लेटते वक्त, बैठते वक्त, सोते वक्त, पूजा करते वक्त, तो ये सारी चीज़ें, ये सारे लक्षण और ये सारे संकेत आपको ये बताते हैं कि देवी की कृपा आपके ऊपर है, उनकी शक्ति आपके साथ में लगी हुई है। इसके अलावा अगर आप, अगर आपके साथ में देवी की शक्ति है और आपने किसी को कुछ कह दिया तो वो चीज़ सत्य हो जाएगी, वो चीज़ घट जाएगी, ठीक है। अगर आप किसी को बुरा कह दोगे तो बुरा सही हो जाएगा, किसी को आ, किसी को अच्छी बात कह दोगे तो अच्छी बात सच हो जाएगी। तो ये भी एक बहुत बड़ा लक्षण है जिससे आपको ये समझ जाना चाहिए कि माता काली की शक्ति आपके साथ में है। इसके अलावा मैं आपको और बताना चाहता हूँ, देखिए जब माता काली की कृपा आपके ऊपर होगी ना और माता की शक्ति आपके साथ में होगी तो माँ भगवती खुद ही आपको इतना आभास करा देंगी, खुद ही आपको इतना सक्षम बना देंगी कि आप उनको पहचान लोगे बड़ी ही आसानी से। वो जब कृपा करेंगी ना तो आपको सब कुछ साफ-साफ दिखाई देगा, खुली आंखों से दिखाई देगा, आपको बड़ी ही आसानी से पता चल जाएगा कि माता काली आपके साथ में है, उनकी शक्ति आपके साथ में है।
तो बस आपको एक ही चीज़ करनी है, उनकी साधना में लगे रहना है, उनकी सेवा में आपको लगे रहना है, उनकी भक्ति में आपको लगे रहना है। आज नहीं तो कल वो बहुत ही अच्छी कृपा आपके ऊपर करेंगी और आपकी मनोकामना भी पूरी करेंगी और आपकी, आपके सारे काम भी बनाएंगी। ठीक है मित्रों, तो आशा करता हूँ मित्रों जो जानकारी मैंने आपको दी आपको अच्छी लगी होगी, पसंद आई होगी। अगर जानकारी अच्छी लगी है तो वीडियो को लाइक करना, वीडियो को शेयर करना, चैनल को सब्सक्राइब करना। इसी तरह की जानकारी मैं आपको लगातार देता रहूँगा। मिलूंगा आपसे अगली वीडियो में। जय माता रानी की।